स्वागत है आप सभी का एग्जाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप सभी से मैंने ये कहा था, आज से हम HPjoait post code 965 के लिए मॉक टेस्ट की सीरीज शुरू करने वाले हैं। टॉप 50 क्वेश्चन आपको यहाँ पर करवाए जाएंगे। जो एग्जाम का लेवल है उसको देखते हुए क्वेश्चन यहाँ मैंने इंक्लूड किए हैं। जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आता जाएगा हम अपना लेवल और क्वेश्चन की संख्या बढ़ाते रहेंगे। बाकी आज पहली क्लास है तो नॉर्मल क्वेश्चन मैंने इसमें लिया है जो कि बेसिक क्वेश्चन है जिनका नॉलेज आपको होना ज़रूरी है। जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन है, the term computer is derived from. ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो जो computer शब्द लिया गया है ये लैटिन भाषा से लिया गया है। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, who is the inventor of difference engine. अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है पहले डिफरेंस इंजन आया या एनालिटिकल इंजन। तो पहले डिफरेंस इंजन आया था। ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये बनाया गया था चार्ल्स बेबेज के द्वारा, जिन्हें क्या कहा जाता है, फादर ऑफ computer. लेकिन कई बार क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि who is the father of computer science या फिर मॉडर्न computer. तो ऐसे में आपका जो आंसर आना चाहिए वो एलन ट्यूरिंग आएगा। अब बात करेंगे सिमर क्रे, इन्हें जन्मदाता कहा जाता है सुपर computer का। बाकी ये रहे एलन ट्यूरिंग जो कि मॉडर्न computer या computer साइंस के पिता इन्हें कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, who is the father of computer. जैसे कि यहाँ पर नॉर्मली पूछा गया है कि computer के फादर कौन है, तो चार्ल्स बेबेज यहाँ इधर आंसर आ जाएगा। बाकी अगर पूछ लिया जाए who is the father of modern computer, या फिर माफ कीजिएगा who is the father of computer science, तो एलन ट्यूरिंग, या फिर अगर मॉडर्न computer भी पूछ लिया जाए तो भी एलन ट्यूरिंग ही आंसर आएगा। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं, who is the father of computer science. जैसे कि मैं आपसे बता चुका था ये क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, तो ऐसे में आपका एलन ट्यूरिंग यहाँ पर आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पूछा गया है, who is the father of personal computer. हजारों बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, लेकिन ऐसे में बहुत से अभ्यर्थी गलती कर देते हैं, वो एलन ट्यूरिंग को यहाँ पर टिक कर लेते हैं या फिर कुछ चार्ल्स बेबेज को टिक कर लेते हैं। देखिए पर्सनल computer, ये आपका यहाँ पर आंसर आएगा एडवर्ड रॉबर्ट। पर्सनल computer जिन्हें पीसी या माइक्रो computer भी कहा जाता है, ये फोर्थ जनरेशन में आए थे। मिनी computer, ये माइक्रो computer या पर्सनल computer से थोड़ा ज़्यादा पावरफुल होते हैं, ये थर्ड जनरेशन में आए थे। इस चीज़ का नॉलेज आपको होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर पूछा गया है सीपीयू कंटेन्स। सीपीयू क्या क्या रखता है अपने साथ? इसमें क्या होता है, कंट्रोल यूनिट होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, बाकी इसमें एमयू भी होता है जिसे मेमोरी यूनिट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following controls the process of interaction between the user and the operating system. तो इसे कहा जाता है यूजर इंटरफेस। मतलब computer से हम किस प्रकार से इंटरेक्ट करें उसे कहा जाता है यूजर इंटरफेस। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखते हैं जो क्वेश्चन अगला पूछा गया है, यहाँ पर कहा गया है कि the first computer were programmed using, तो जो पहला computer था उसे प्रोग्राम्ड किया गया था किसके द्वारा? मशीन लैंग्वेज के द्वारा। सबसे पहले मशीन लैंग्वेजेस यहाँ पर यूज़ की गई थी। फिर अगर बात करें सेकंड जनरेशन की तो उसमें यहाँ पर क्या हुआ, असेंबली लैंग्वेज हमें मिली। फिर थर्ड जनरेशन, ऐसे करते करते आपके पास फॉरट्रेन, सी, कोबोल, ये लैंग्वेजेस आपको देखने को मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, blank is the combination of hardware and software that facilitates the sharing of information between computer devices. तो इसे क्या कहा जाता है? तो ये होता है आपका नेटवर्क। नेटवर्क आपका क्या होता है? ये कॉम्बिनेशन है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का। बाकी यहाँ पर आप सभी देख सकते हो जो नेटवर्क की शुरुआत हुई वो अठारह सौ उनहत्तर में हुई थी। और भारत की अगर बात करें, माफ़ कीजिएगा उन्नीस सौ उनहत्तर, यहाँ आप ठीक कर लें, ये उन्नीस सौ उनहत्तर में था जब नेटवर्क आया था। ये फॉरेन की बात है, यूएसए में जहाँ पर ये डेवलप हुआ था। बाकी भारत की अगर बात करें तो ये आया था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, और लाने वाली जो कंपनी थी वो थी वी एस एन एल। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं coded entries which are used to gain access to a computer system are called. तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है password. Coded entries which are used to gain access. अब देखिए यहाँ पर आपको पता लग रहा होगा आपकी तैयारी किस प्रकार से है, आप कितना पानी में हो। तो ये एक खास बात रहती है मॉक टेस्ट की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following statement is true. इसमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है ये हमें बतानी है। अब देखिए ये आप आराम से पढ़ सकते हो, लेकिन आपका समय बचाने के लिए मैं डायरेक्ट आंसर यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर ये कहा गया है mini computer work faster than micro computer, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका था। माइक्रो computer और मिनी computer में बस इतना डिफरेंस है कि मिनी computer थोड़े से ज़्यादा फास्ट होते हैं, उसमें ज़्यादा हैवी प्रोसेसर यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए मैं फिर से रिपीट करता हूँ, मिनी computer किस जनरेशन में आया? तो थर्ड जनरेशन में ये मिनी computer आया था, पीडीपी इस प्रकार से इसका नाम था। और अगर बात करें माइक्रो computer, ये फोर्थ जनरेशन में आया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, which organize file by storing them in. तो इसका सही आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए? तो वो होता है फाइल्स को हम कहाँ रखें, हम इसको फोल्डर्स में रखते हैं। What type of resources is most likely to be shared common resource in computer network? इसका काफी आसान सा आंसर होगा, ये होगा प्रिंटर। अब यहाँ बात करते हैं नेक्स्ट की, which device is required for the internet connection. इनमें से कौन सा डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है इंटरनेट कनेक्शन के लिए? वो पड़ती है मॉडम की, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Modulation and demodulation. What is a light pen? Light pen क्या है? तो लाइट पेन एक आपकी होती है ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस।
नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं यूनिवैक की। यूनिवैक इज, यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म, यहाँ पर फुल फॉर्म पूछी गई है, तो इसकी फुल फॉर्म आप सभी को पता ही होगा। ये एक यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer है, मतलब ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। C D ROM stand for, ये तो आपको आनी ही चाहिए, इसका ऑप्शन ए ठीक हो जाएगा, compactable read only memory. A L U is, ये आसान से क्वेश्चन है, जैसे जैसे वीडियोस हम आगे करते जाएंगे डिफिकल्टी लेवल्स में आपको बढ़ाता रहूंगा, क्योंकि आपने देखा होगा हर बार एग्जाम में आसान क्वेश्चन या फिर मुश्किल क्वेश्चन ही नहीं आते, कई बार आसान क्वेश्चन भी आते हैं। फॉर एग्जांपल 817, इसमें काफ़ी टफ क्वेश्चन देखने को मिले। फॉर एग्जांपल 939, इसमें बहुत ही आसान क्वेश्चन आपको देखने को मिले। तो ए एल यू की फुल फॉर्म होती है arithmetic logic unit, option A यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम यहाँ बात करते हैं वीजीए क्या होता है। ये एक होता है वीडियो ग्राफिक्स एरे। आईबीएम 1401 ये क्या है और ये किस जनरेशन में आया? मैं हर बार ये कहता हूँ, जिस भी जनरेशन में जो मुख्य computer है जिसका निर्माण किया गया था उसका नाम आपको पता होना ज़रूरी है। तो ये सेकंड जनरेशन में आया था। आईबीएम का 1401 की जो सीरीज़ थी ये computer सेकंड जनरेशन में आया था। सेकंड जनरेशन का जो मेन पर्पस या फिर मेन जो फंक्शन था वो क्या था? वो ये था, इसकी विशेषता एक ये थी कि इसमें ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया था वैक्यूम ट्यूब्स के ऊपर। अब यहाँ पर बात करते हैं एमएसआई। ये एमएसआई क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है मीडियम स्केल इंटीग्रेटेड सर्किट्स। इसका जो यूज़ किया गया था, अब देखिए ये आपको पता होना चाहिए एलएसआई का यूज़ कब किया गया, यूएसआई का यूज़ कब किया गया। जो एमएसआई का यूज़ किया गया था थर्ड जनरेशन में, और जब यूएसआई या फिर एलएसआई, एलएसआई का यूज़ किया गया था large scale of large scale integrated circuit का जो यूज़ यहाँ पर किया गया था वो किया गया था फोर्थ जनरेशन में। फिर यूएसआई का यूज़ किया गया था, ये फिफ्थ जनरेशन में यूज़ किए गए थे, ultra large scale of integrated circuits. अब यहाँ पर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, the capacity of 3.5 inch floppy disk is. तो ये आप सभी को पता होगा। यहाँ पर देखिए जानबूझकर ऑप्शन इस प्रकार से दिए जाते हैं। अब जीबी और एमबी में कंफ्यूज नहीं होना है आपने, इसमें जो आंसर आएगा वो आएगा एमबी में, क्योंकि फ्लॉपी डिस्क की स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी कम थी। अब बात करते हैं जैसे फ्लॉपी डिस्क के कितने टाइप आए, इसके तीन टाइप है। एक थी 8 इंच की फ्लॉपी डिस्क, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी सबसे कम है, सात सौ अठासठ के बी इसमें स्टोर किया जाता था। फिर आई 5.1 इंच की फ्लॉपी डिस्क, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी 1.20 एमबी थी। फिर आई 3.5 इंच की फ्लॉपी डिस्क, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी 1.44 एमबी। नेक्स्ट बात करेंगे वैन स्टैंड फॉर, ये आप सभी को पता होगा, ये काफ़ी आसान है। इसकी जो फुल फॉर्म होती है उसे कहा जाता है वाइड एरिया नेटवर्क।
एम आई सी आर को यहाँ पर पूछा है, एम आई सी आर की फुल फॉर्म, तो ये भी आप सभी को पता होनी चाहिए। काफ़ी आसान सा ये क्वेश्चन है। इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है magnetic ink character reader. EBCDIC, EBCDIC ये 8 बिट पर यहाँ पर काम करता है। इसकी फुल फॉर्म क्या होगी ये आपको पता होनी चाहिए। ये होती है extended binary coded decimal interchange code. Next हम बात करते हैं which of the following is a part of central processing unit. तो इसमें से अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट ये क्या है? ये एक सेंट्रल प्रोसेसिंग के पार्ट हैं। बाकी कैड स्टैंड फॉर, कैड का जो फुल फॉर्म है वो आपको यहाँ पर बताना होगा। तो ये होता है computer aided design. Junk email को क्या कहा जाता है? जंक ईमेल को स्पैम कहा जाता है, ये आप सभी को पता होगा। हैकर्स, इनके बारे में आपको बताना है, तो इसका जो सही आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। हैकर क्या करते हैं? Break into other people's computer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। अब जैसे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा सी, इसका क्या मतलब है? अगर आपसे पूछ लिया जाए वाइट हैट हैकर या फिर ग्रे हैट हैकर, वो ये काम करते हैं जो लीगल काम करते हैं, जो वैधानिक या फिर कह सकते हैं लीगली जो काम करते हैं उन्हें कहा जाता है वाइट या फिर ग्रे हैट हैकर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what type of computer are client computer in a client server system. तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, माफ कीजिएगा ऑप्शन यहाँ पर सी होगा, micro computer. What type of computer are client computer. Client computer में आपके माइक्रो computer आते हैं जिसमें एक सर्वर होता है, नीचे उसके छोटे-छोटे नोड्स होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के हम यहाँ पर बात करते हैं, a computer can't boot if it does not have. अगर computer में ऑपरेटिंग सिस्टम ना हो तो उसे बूट नहीं किया जा सकता। ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the amount of vertical space between line of text in document is called, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है लाइन स्पेसिंग। अब लाइन स्पेसिंग में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि 1.5 इंच का अगर आपने स्पेस देना है उसकी शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल प्लस फाइव उसकी शॉर्टकट की होती है। देखिए computer से रिलेटेड जितनी भी शॉर्टकट कीज है उसकी एक प्रॉपर पीडीएफ मैंने आपको प्रोवाइड करवाई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आप जाएँ या फिर उस वीडियो पर आप जा सकते हो जो मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है computer classes for H P J I T, उसे आप एक बार ज़रूर देख लें। काफ़ी यूजफुल चीज़ें और यूजफुल पीडीएफ आपको मैंने वहाँ पर प्रोवाइड करवाई हुई है। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मैं Telegram group का लिंक भी दे दूंगा। लिंक आपने ओपन करना है, कई बार वो ओपन भी नहीं होता है तो ऐसे में आपने फिर से ट्राई करना है। बाकी Telegram group काफ़ी यूजफुल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मैंने वहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई हुई है, प्रीवियस ईयर पेपर, इस प्रकार की चीज़ें आपको वहाँ पर मिलती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है example of non numeric data.
अब नॉन न्यूमेरिक डेटा, अब इसमें आपको डिफरेंस मैं सबसे पहले बता देता हूँ। देखिए न्यूमेरिक डेटा का मतलब क्या होता है, जिसमें जमा गुणा भाग कुछ भी ऐसा ऑपरेशन हुआ हो जो अर्थमेटिक होता है उसे कहा जाता है न्यूमेरिक डेटा। नॉन न्यूमेरिक मतलब जिसमें कुछ भी गुणा भाग जमा माइनस कुछ नहीं हुआ हो तो वो होता है एम्प्लॉय एड्रेस। एग्जामिनेशन स्कोर जमा भाग इसमें किया होता है, बैंक बैलेंस भी आपका इस प्रकार से होता है, लेकिन एम्प्लॉय एड्रेस ये कोई जमा गुणा भाग करके नहीं दिया जाता, ये सिंपली आ जाता है। अब what is embedded system? Embedded system, अब देखो एम्बेडेड computer के बारे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ऐसे computer जो सिर्फ एक ही टास्क करने के लिए बनाए जाते हैं, तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पर हमने सही चीज़ चुननी है। तो ऑप्शन यहाँ पर जो ठीक होगा वो ऑप्शन डी होगा, the computer and software that control the machine. Next हम यहाँ पर बात करते हैं, first page of website is termed as, ये आप सभी को पता होगा, पहला पेज जो कहलाता है वो कहलाता है होम पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं, blank is a appearance of typed character, तो ये कहलाया जाता है फॉर्मेट। फॉर्मेट है अपीयरेंस। कभी कहा जाएगा किसी फॉन्ट के या फिर किसी लेटर के फॉर्मेट में चेंज करने को क्या कहा जाता है, या फिर अपीयरेंस को, माफ़ कीजिएगा, अपीयरेंस को चेंज करने को क्या कहा जाता है, तो उसे फॉर्मेटिंग कहा जाता है। When a file is saved for the first time, तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट है उसे आपने बताना है कि कौन से यहाँ पर सही होगी, तो ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा। It must be given a name to identify it. अब आपसे पूछ लिया जाएगा फाइल के कितने नाम होते हैं, तो फाइल के दो नाम होते हैं, एक होता है प्राइमरी नेम जो कि यूजर के द्वारा दिया जाता है, दूसरा होता है एक्सटेंशन नेम जो कि उसके टाइप को दर्शाता है, वो किसकी है, एम एस वर्ड की है, एक्सेल की है, पावर पॉइंट की है, इस प्रकार से। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं offline LANs which are scattered geographically on large scale can be connected by the use of corporate. तो आप सभी इसका आंसर जानते होंगे, जब भी लार्ज एरिया की बात कही जाए ऐसे में वैन आपका यूज किया जाता है। Where are data and program stored when the processor use them, तो इसका जो आंसर यहाँ पर होगा वो होगा मेन मेमोरी में। मेमोरी कितने प्रकार की होती है, ये दो प्रकार की होती है, एक होती है मेन, एक होती है आपकी जिसे प्राइमरी, और दूसरी होती है सेकेंडरी। तो मेन मेमोरी भी दो टाइप की होती है, रैम एंड रोम। फिर उसकी भी फर्दर टाइप होते हैं, रैम के आपके यहाँ पर दो टाइप होते हैं, जो मेनली दो टाइप होते हैं, वैसे तो चार टाइप होते हैं लेकिन मेनली यहाँ पर दो टाइप होते हैं, जो कि स्टैटिक रैम और डायनामिक रैम आती है। स्टैटिक रैम किससे बनी होती है, फ्लिप फ्लॉप से बनी होती है, जिसको बार बार रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। डायनामिक रैम आपकी कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर से बनी होती है, जिसको बार बार रिफ्रेश करने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे एक और रैम होती है वी रैम, जिसे वीडियो रैम भी कहा जाता है। इस प्रकार से बहुत सी रैम होती है, लेकिन मेजरली दो रैम आपसे पूछी जा सकती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ज़्यादा डीपली आपने इसमें भी तैयारी नहीं करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, Blank represent raw facts whereas blank is data made meaningful. तो इसका क्या होगा यहाँ पर आंसर? इसका आंसर होगा यहाँ पर B, data represents raw facts, और जब उसको हम इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं तो वो मीनिंगफुल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what characteristics of read only memory make it useful. तो इसमें यहाँ पर आंसर आएगा option B, data in ROM is non volatile, that is it remains there even without electrical power. ये रोम की फैसिलिटी होती है। बाकी अब बात एक यहाँ पर और क्वेश्चन आता है कि फर्मवेयर कहाँ स्टोर होते हैं। फर्मवेयर अनऑथराइज्ड यूजर से वो बचाते हैं, तो वो आपके स्टोर होते हैं रोम में। बात की जाएगी अगर ऑपरेटिंग सिस्टम ये कहाँ स्टोर होते हैं, तो ये आपके स्टोर होते हैं रोम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, What do you call the programs that are used to find out possible faults and their causes? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, डायग्नोस्टिक सॉफ्टवेयर उन्हें कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Which programming language are classified as low level languages? अब लो लेवल, लो लेवल लैंग्वेजेस यहाँ पर देखिए ये होता है, आप जानते ही होंगे असेंबली लैंग्वेजेस, इसे लो लेवल कहा जाता है। इसमें मैथमेटिक्स कोड्स का यूज़ किया जाता है। बाकी आपको ये पता होना चाहिए बेसिक लैंग्वेज की फुल फॉर्म क्या होती है, कोबोल की फुल फॉर्म होती है, जैसे बेसिक की होती है beginners all purpose symbolic instruction code, COBOL की होती है common business oriented language, Fortran की होती है फार्मूला ट्रांसलेशन, प्रोलोग ये किस लिए यूज़ की जाती है, ये एआई में यूज़ की जाती है। इसका इन्वेंशन किसने किया और कब किया, सी का इन्वेंशन किसने किया, कब किया, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको ये सब चीज़ों के बारे में एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए जिसमें मैं बताऊं कि computer डिवाइसेस से जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट इन्वेंशन हुए हैं, किसने किए, कब किए, इस पे भी मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाई है। आप प्ले, आप यूट्यूब चैनल पर जाएं, प्लेलिस्ट विजिट करें, वहां पर आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी। जहां पर classes for H P J I T करके इस प्रकार से कुछ प्लेलिस्ट बनी होगी, आप वहां पर जाएं, आपको हर एक स्टडी मटेरियल इसके रिगार्डिंग मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not antivirus software. तो इनमें से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा ओरेकल। ये एक एंटी, एंटी वायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। बाकी इसके रिगार्डिंग एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि वेब ब्राउजर कौन सा इसमें वेब ब्राउजर है, कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है, इस प्रकार से आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। Which device is required for internet connection, तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा मॉडम। मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। चलिए आपके लिए एक होमवर्क मैं आपको देता हूँ, मॉडम का इन्वेंशन किसने किया, आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे। अब देखिए जो चीज़ आप खुद से सर्च करोगे वो ज़्यादा याद रहती है। अब बात करेंगे what does D M A stand for, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। अब कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ऐसी कौन सी स्टोरेज एरिया है या फिर मीडियम है जिसमें कि सीपीयू के बिना भी हम यहाँ पर सीधे किसी चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं, तो वो डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस होता है। अब देखिए जो भी फुल फॉर्म से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए वो भी मैंने आपको करवाई हुई है, जिसमें लगभग आप ये मानकर चले ए टू जेड जितनी भी फुल फॉर्म होगी वो आपको करवाई हुई है। लगभग एक वीडियो आपको मिलेगी जिसमें 400 से ज़्यादा फुल फॉर्म आपको करवाई है, दूसरी वीडियो आपको मिलेगी जिसमें लगभग 500 के करीब, लगभग 500 के करीब आपको फुल फॉर्म करवाई हुई है। तो एक भी फुल फॉर्म आपकी छूटनी नहीं चाहिए, उस वीडियो को जरूर दें। Which of the following is storage devices? तो आप सभी जानते होंगे ये सारे क्या है, ये सारे आपके स्टोरेज डिवाइसेस में आते हैं। टेप कैसा स्टोरेज डिवाइस है, जब भी आपको इसमें कुछ एक्सेस करना होता है तो सीक्वेंशियली आप इसमें एक्सेस कर सकते हो। फ्लॉपी डिस्क के टाइप में आपको बता चुका हूँ, तीन टाइप के होते हैं। हार्ड डिस्क इसमें क्या होता है, जो आपका डेटा होता है ट्रैक और सेक्टर में बंटा होता है। अब इसमें देखिए एक मेजर चीज़ पूछ लिया जाता है, इसमें क्या होता है, इसमें एक होता है सीक टाइम, एक होता है लेटेंसी टाइम। ये पूछ लिया जाता है कि सीक टाइम किसे कहा जाता है, लेटेंसी किसे कहा जाता है। जब हार्ड डिस्क में हम कुछ डेटा को फाइंड करने की कोशिश करते हैं तो रीड राइट हेड को ट्रैक तक पहुंचने में जो समय लगता है उसे कहा जाता है सीक टाइम, और रीड राइट हेड को जब सेक्टर में पहुंचने के लिए कोई समय लगता है उसे कहा जाता है लेटेंसी टाइम। अब यहाँ पर कहा गया है कि when did John Napier develop logarithm, तो लॉगरिथम इन्होंने कब इन्वेंट किया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये इन्होंने किया था 1614 में। अब इसके रिगार्डिंग भी एक स्पेसिफिक वीडियो मैंने आपको बताई है। सबसे पहला कौन सा computer डिवाइस आया, मैकेनिकल computer सबसे पहला कौन था, फिर इलेक्ट्रोमैकेनिकल पहला computer कौन है, पहला डिजिटल computer कौन है, और पूर्णतः इलेक्ट्रॉनिक computer कौन सा है। इसके ऊपर एक स्पेसिफिक वीडियो मैंने आपको बताई है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो, उसे आपने ज़रूर देखना है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, a normal C D ROM usually can store up to, तो ये 680 एम बी तक आपके स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, M I S is design to provide information needed for effective decision making by, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, मैनेजर्स। अब एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, what is a light pen, तो ये क्या है, तो लाइट पेन है एक optical input device. Next question की बात करते हैं, B C D is, B C D क्या है, तो ये आपका होगा बाइनरी कोडेड डेसिमल, जो कि 4 बिट पर यह काम करता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है एस्की, इसकी फुल फॉर्म आपने मुझे बताना है, एस्की कितने टाइप की है, जो स्टैंडर्ड आस्की होता है ये कितने बिट तक स्टोर यहाँ पर कर सकता है, जो इसका दूसरा टाइप है, उसका नाम क्या है ये भी आपने कमेंट करके मुझे बताना है। बाकी ये आज की वीडियो थी, कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको इसमें करवाए। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप वहां से उसे ज़रूर विजिट करें, या फिर आई बटन पर आपको इसमें प्लेलिस्ट का लिंक दिख रहा होगा तो उसे आपने ज़रूर एक बार देखना है। काफ़ी यूजफुल चीज़ें उसमें मैंने करवाई हुई है। बाकी अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहता है तो यहाँ पर हो सकता है कि दिन में आपकी दो से तीन मॉक टेस्ट की क्लासेस भी यहाँ पर अपलोड करवाई जा सकती है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। डेली अपडेट्स के लिए भी अपने चैनल को सब्सक्राइब करना।